जरा देखिए इन्हें कैसे चुप चाप खड़े हैं जैसे कोई अपराद किया हो हमें अपने अपरादी पर गर्व है तुम्हें कुछ कहना है मान महारानी महारानी महाबली पदार रहे हैं हमें इजाज़त दीजिए धिलगेर हमारा इंतजार करता है कि शहजादे शर्मीले स्वभाव की तो है लेकिन इस वक्त ऐसे भागे जैसे सच पुछ कोई अपराद किया हो अपने पिता का सामना नहीं करना चाहते हैं समर्भ आपने हमें याद किया कोई खास वज़े मान उठो और महाबली का आश्रवाद लो आखिर बात क्या है कोई हमें बताएगा महाबली डादा बनने वाले है क्या मान बेटी सर उठाओ और हमारी तरफ देखो तुम हमारी आखों का नूर हो बेटी सिर्फ हम नहीं आज सारी मुगल सल्तनत तुम्हारी आहसान मंद है इस मुवारक दिन पर तुम हमसे जो मांगोगी हम अता करेंगे मांगो क्या मांगना चाहती हो महाबली की छत्र चाया और उनका अश्रवाद उन पर तुम्हारा हक है यह हक हमारे जीते जी तुमसे कोई नहीं चीन सकता इसके इलाबा हमें और कुछ नहीं चाहिए पिता श्री करेंगे जीते बिसके जीते थैनी मांगोगी के दुमसे कोई तुमसे के अव, मैंने कोई था सरे जा ही तुमसे कोई पूरे कोई खर झाहा है तुमसे के अव, और कि अबेंगे कोई आए धने हमारे मैं, मैं कहां हूँ, कहां हूँ मैं, तुम महफूस हो, अल्ला की आमान में हो, मैं, और आगे पढ़ना सका, बहुत ठक गया था, निडाल हो गया था, फिर, दूर कुछ खे में नजर आए, मैं उन तक पहुंचना चाहता था, लेकिन फिर, फिर नजाने क्या हुआ, पानी, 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 क्या मैं जान सकता हूँ, मेरा महरवान कौन है, अल्ला ही सब का महरवान है, बेशक, मैं सिर्फ ये जनना चाहता हूँ, कि ये किसका पड़ाव है, पहले मैं ये तुम से जानना चाहता हूँ, कि तुम मुल्टान के इस हिस्से में कैसे पहूँची, आम तोर पर मुसाफिर ये रास्ता इस्तेमाल ने करते हैं, ये एक बहुत लंबी कहानी है, मैं, मैं, पहले तुम थोड़ी देर और आराम कर लो, फिर इत्मरान से अपनी दास्तान सुनाना, लेचो, बंद कीजिए बेकार के ये बहाने, आपके खाते में मालिये के वसूली की रकम, उस रकम की आदी भी नहीं, जो आपके पहले के दिवाने मालियात मिर्जा ग्यास बेक खजाने में जमा करते थे, जाहिए, और मालिये की बाकी रकम वसूल करके खजाने में जमा कर दीजिए, जाहिए, और मुझे एकेरा चोड़ दीजिए, बिना तेरे में कैसे जिसकोंगी, बिना तेरे मैं कैसे जी सकूंगी ना दे मेरी वफा को यू सजा तू ना दे मेरी वफा को यू सजा तू तेरा दिल तोड़ के क्यूं खो गया तू मेरे पूरों के शहजादे बता तू मेरे पूरों के शहजादे बता तू यहां से फरार होने के कोई रास्ता मिला जी नहीं सुल्तान विस्वाक से बाहर जाने वाले सभी रास्तों पर मोगल सेपाईयों का कड़ा पहरा है यहां की जागीर आपके नाम की है लेकिन यहां हुप सिर्फ मोगलों का ही चलता है लाना थे उस घड़ी पर जब हमने उस भगवा अंदास की जबान पर यकीन कर लिया आज तो गिरिफतार होते होते रह गया अगर सिपाही मुझे देख लेते तो माई डालते है हम किसी और रास्ते से फरार होने की कोशिश करते हैं नहीं सुल्तान यह खुदकूशी करने के बराबर होगा लेकिन हमेरे पस वक बहुत कम है आदिल बहुत कम मैं जानता हूँ मेरे आखा इसलिए हर रात अपनी जान की बाजी लगा कर इस जहन्नम से फरार होने का रास्ता तलाश करता हूँ लेकिन नाकाम रहता हूँ या अल्लाः मेरा बेटा कहा है कैसा है मेरा कश्मीर किस हाल में है मेरी मेरी हबा पर क्या गुजरी होगी या परवर्दिगार रह्म कर मुझ लाचार पर रह्म कर अल्लाः सब का हाफिज है वो उनको अपने रह्म औ कर्म के साहे में रखेगा मुझे यकिन है शहजादा याकुब कश्मीर पहुँच के होंगे कश्मीर एक खाब बनका लह गया बस एक खाब प्रवर्दिगगई प्राफीना बस एक सवपर है प्रवर्दिय कर झाले से dishonング बस प्रवर्दिग है झाले सवपरी युथपरी झाल झाल